प्रशाज के वीए पंजीरी बनाने जा रहे हैं ड्राइफूट पंजीरी बनाई-स prospective बमक खाना है। वैसे तो थनीयः पाउडर का पंजीरी बहुत तरीके बनता हैं लोग अलग अलग तरीके का ज्प्सकेन बनाती हैं वही आप यूज़ करो नहीं है या पसंद ना पसंद के हिजाब से भी आप यूज़ कर से जो पसंद है वो डालो जो नहीं पसंद है उसको नहीं डालो तो चलिए फटा फट पर स्टार्ट करते हैं बनाना अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगते हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें उसके बगल में बेल आइकन है उसे पर जरूर प्रेस करें इससे मेरे लेटेस वीडियो का अपडेट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा नियु तो यहाँ पर रहे पंझीरी बनाने के सबसे पहले प्रेयल मकाना का है तो पुल मकाना चाहिए हुगा उसके बद मैंने नहीं हमें थोड़ईंच पीसमी कट किरें काजू बड़ बदाम और पिस्टा जैसे घुच्छ सबस्त juga नहीं दू billion नहीं दृख होगा यहाँ आपके पास यह नहीं है तो जो सुखा नारियर होता है ना उसको आप ग्रेट करके वह भी ले सकते हो उसका मैंने यहाँ चार से पांच इलाइची ले लेकिए हरी इसको भी हमें भी क्रश कर लेंगे यहाँ पर हमसे पहले शुगर पाउडर बना लिया है मैंने नहीं था तो एलाइची को प्रिश कर लेते हैं तो यहाँ पर हमसे अच्छे से पाउडर बना लेंगे यह मैं दर दर यह होगा अभी यह ज़िए निकाल रहेंगा अभी हम इसको फेक नहीं चाइव इसको आइगाझ जिए कर दें कड़ाई गरम हो जाएगी तभी में घी डाल दोंगी यहां पर मैंने दो चोटे चोटे में घी डाल दिया है और अब हम रोस्ट करेंगे फूल मखाने को तो यहां पर ध्यान रखना की गैस का फ्लेम लो होना चाहिए इससे हमारे जो मखाने हो गए ड्राइ फ्रूट्स हो गय आगर ग्रैम के साफ से देखो तो यह 25 ग्राम है और इसमिज़ ग्रैम फ्रूट्स हो देंगी इस से पंजिरी अच्छी नहीं बनेगी तो यहां पर देंगे जो भी दिखे आपको पर निकाल दे जाना थाटाना इसको लो फ्लेम पर रोस्ट कर लेंगी अच्छे से अच्छ किसी भी चीच के लिए अगर आप ड्राइफ रोस्ट कर रहे हो भून रहे हो तो लो फ्लेम पे भूनना इसे बहुत अच्छा तेस्ट आता है बिल्कुल जलेगा भी नहीं और आप अग्दम क्रंची क्रंची रेडी हो जाएंगे ड्राइफ रूट्स यहां पर आप देख सकते हो कि मकाने बिल्कुल रेडी हो चुके तभी मैं इसे ट्रांसफर कर लेती हूं थाली में तक यह थोड़ा ठंडा हो जाए तो सेम कड़ाए में मैं वापस से थोड़ा घी डालोंगे तो यहां पर मैंने एक चोटा तमिल घी डाला है और इसमे मैं बहुत अच्छा था टेस्स आता है मारी पंजीरी में और जो भी आपके पास घर में ड्राइफ रूट्स हो वह आप इसमाल करना अगर नहीं है या इसमें से कोई ऐसा है जो आपको पसंद नहीं है तो वह भी आप स्किप कर सकते हो संसक प्रell आ पास बन्यक्थ कप्ल रज़ एसलिक मारे नहीं हैं सब्सक्राइब मेश्टा ऐा सरा जब कि आ利े नहीं है ऑ्र उे पो पो से टोड़िए क्योंए बम सकते हो घ्रने 6 को भी दिसे हो है जो पीटितले झाल झाल तो उस ताइम पे थोड़ा को धियान देना में ऐसा पिर समझ सकते हो कि जब हम प्राइफ्रोर्ट को रोस्ट करें उनको हमेशा लो फ्लेम पर रोस्ट करना जाहिए क्योंकि यह से वह जल जाते हैं और चुह उसका एक्च्वल टेस्ट होता है न वह बिलकुल नहीं याथ है आज फिर आप उसको रोस्ट करोगे तो इसका बहुत अच्छा सा कलर आएगा और यह जलेगा अच्छा सा खिल के उसका टेस्ट आएगा तो यह बात आप मेरी ध्यान लगना और जब भी जब भी आप किसी भी चीज के लिए आप ड्राइफूट रोस्ट कर रहे हो तो हमेंसा लोग फ्लेम पर ही रोस्ट करना इसे बहुत अच्छा का तेस्ट आता है और सारी जो में ड्राइफूट सेनों उनमें एकुल कलर हाता है अच्छा होता है यह एक टिप है जो में आप लोगना चाह रही थी आप शॉर्य यहां पे में एक मिक्सिंग बाउल नोंगी और मिक्सिंग बाउल में यहां पे जो मकाना हमने बूंगी पाउडर बना के रखा है उसको हम निकाल लेंगे मिक्सिंग बॉल में तो यह भोग में मिन्स आपर रेगुलर जैसे बगवान जी को भोग लगाते है ना उस बेसिते भी बना के आप इसे स्टोर करके रख सकते हो और डेली बगवान जी को भोग के लूप में इस तर्माल कर सकते हैं यह आपर खराम नहीं होगा तो यहाप मैं तो गरम नहीं है आप इस वाद कर दिया लगना के थंदा होने के बाद ही हमें सब को मिक्स करना है नहीं तो फिर वो चीनी यह पिखन ले लेगेगे अगर आप गरम गरम पर ही डालोगे तो चीनी के कौंटिटी आप कम ज्यादा कर सकते हो मिन्स जैसा आपको मीठा पसंद ह हो उसी ताबसे आप कम ज्यादा कर सकते हो तो यह पर मैं इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेती हूं सारा इंग्रेंट मैंने एक मिक्सिंग बावल में डाल दिया है और इन सबको अच्छे से 2 पून की हलब से आपको जैसे भी कमफर्टेबल लगे वैसे आप इन सबको एकद प्रशाद का प्रशाद भी हो गया और सुपर हेल्दी हो गया क्योंकि हमने इसमें बहुत सारे ड्राइफ रोड्स एड किये हैं जो कि हमारे हेल्ट के लिए बहुत अच्छा होता है तो आप सब भी इसे बना के काना जी का मिन्स काना जी को भोग लगाओ और उनको जरूर पस सब्सक्राइब नहीं किया है वो भी प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें तो आई होप आपको यह रेसिपी अच्छे लगी हो कि लेगे आपको शान जी बाबा के लिए भोग जर जन्मस्ट में स्पेशल आई हो पच्छे लगी हो अच्छे लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करना जिलों अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बगर में बैल आइकन उसे भी जरूर प्रेस के लिए इसे में लेटेस्ट वीडियो का अपडेट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा तो चलिए फिर में नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाइबाई अजय श्री कृष्णा हैपी जन्मस्ट